Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने के सीरेज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel की, खास क्या है Excel में आईए आपको दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पर इस तरह का question आप से पूछ लिया जाए और यहाँ पर product का नाम दिया गया है और यहाँ पर रेख सकते नीचे अलग-अलग product के नाम लिखते हैं, समस्य यह है कि आप गए है interview में और interview में आप से कहा गया है कि इन सब को total कर देगे, तो आप क्या करेंगे, आप कोई shortcut trick लगा सकते हैं, आप यहाँ तो is equal to sum का formula लगाएंगे, यहाँ पर click करके क्या करेंगे, alt के साथ equal to press करेंगे, तो यहाँ पर sum आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर range नहीं आ रही है, तो आप manually select करके और enter करेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा zero, और दिक्कत हो जाएगे interview के लिए interview में आप पास नहीं होगे, तो यह सी धियान रखिएगा इसको कैसे करना है, तो पहले तो इसको select करके, इसको अब हम जाएंगे कहाँ पर, यह custom पर जाएंगे, और custom पर आपको general दिखाई देगा, तो एक बार space दीजिए, और double quote में क्या लिखिए, kg, ठीक है, यह kg लिख दिया, और फिर double quote को close कर दिया, और enter कर दिया, तो अब enter करने के बाद यहाँ पर आते हैं, और कुछ भी लिखते जैसे माली यह, कि 5 kg था ना, तो यहाँ पर 5 लिखते हैं और enter करते हैं, तो kg यहाँ पर अपने आप आप आएगा, ठीक है, इसके बाद जो भी आप लिखेंगे, जैसे 6 kg था, तो यहाँ पर 6 किया, तो kg अपने आप आप आएगा, फिर 5 था, तो 5 अपने आप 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 करने में और कोई भी पूछेगा, चाहे वो interviewer हो, चाहे वो कोई आन्य व्यक्ति हो, पूछेगा तो आप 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 आपने के साथ जवाब भी दे पाएंगे, तो format sales का यह जो है, काफी अच्छा use है, उमीद करता हूँ बात समझ में आई होगी वीडियो पसंद आए, तो ट ययर्गर ए, थांक यू for watching this video.